हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 21 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है JANTAR MANTAR। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है answer the following. Where is JANTAR MANTAR situated? JANTAR MANTAR कहाँ पर स्थित है? तो बच्चों आंसर है JANTAR MANTAR is located at Sansad Marg, Connaught Place, Delhi. JANTAR MANTAR Delhi में संसद मार्ग पर कनाट प्लेस के पास स्थित है। नेक्स्ट है how many JANTAR MANTAR are there in India? Bharat में कितने JANTAR MANTAR हैं? तो बच्चों आंसर है there are total 5 JANTAR MANTAR in India. Bharat में टोटल 5 JANTAR MANTAR हैं, जयपुर, दिल्ली, वाराणसी, उज्जैन एंड मथुरा। कहाँ कहाँ पर है बच्चों? जयपुर में, दिल्ली में, वाराणसी, उज्जैन और मथुरा में। नेक्स्ट है who constructed JANTAR MANTAR, what colour is it? JANTAR MANTAR को किसने बनवाया और इसका रंग कैसा है? तो बच्चों आंसर है JANTAR MANTAR was built by king of Jaipur Jai Singh, it is of red colour. ये जो है बच्चों जयपुर के राजा जयसिंह के द्वारा बनवाया गया था और इसका रंग कैसा है? लाल है। अब है बच्चों question, what information do we get from JANTAR MANTAR? JANTAR MANTAR से हमें किसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है? तो बच्चों आंसर है we get absolutely accurate information about sun, moon and stars from JANTAR MANTAR. JANTAR MANTAR से सूर्य, चंद्रमा और तारों के बारे में बिल्कुल सही सही इंफॉर्मेशन मिलती है। नेक्स्ट है डिस्कस विद योर पेरेंट्स, अपने पेरेंट्स के साथ चर्चा करें। How the time was calculated when there was no clock, जब घड़ी नहीं थी तो उस समय समय कैसे देखा जाता था। Write your answer in brief, तो अपना आंसर आपको ब्रीफ में लिखना है। तो बच्चों आंसर है when there was no clock, जब कोई भी घड़ी नहीं थी, time was calculated by looking position of the sun, तब समय को सूर्य की स्थिति के अनुसार देखा जाता था। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर 3 है मैच द फॉलोइंग। बच्चे यहाँ पर मैचिंग करनी है। प्रेसिडेंट्स हाउस, तो बच्चों कौन सी पिक्चर है? ये है प्रेसिडेंट्स राष्ट्रपति का भवन, तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है रेड फोर्ट, लाल किला बच्चों कौन सा है? ये है बच्चों लाल किला, रेड फोर्ट, इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है कुतुब मीनार, तो बच्चों ये है कुतुब मीनार, इसके साथ मैच करेंगे। Life skills, life without technology, जी तकनीकी के बिना जीवन। Story of my mother's grandmother, मेरी माँ की दादी माँ की कहानी। तो बच्चों इसमें हम स्टोरी सुनेंगे। My mother's grandmother lived in a village in Himachal Pradesh. मेरी जो माँ की दादी थी वो हिमाचल प्रदेश में एक गांव में रहती थी। Her grandfather was a teacher, उनके जो ग्रैंडफादर थे, इट मीन्स जो मेरी माँ हैं उनके ग्रैंडफादर एक अध्यापक थे। And lived in a small town, जो कि एक छोटे से टाउन में रहते थे, कस्बे में, which was far away from the village, जो कि गाँव से दूर था। Grandmother used to get up early in the morning, दादी माँ सुबह को जल्दी उठ जाया करती थी। And go to well to get water, और कुएँ से पानी लेने के लिए जाती थी। After coming back home she used to grind wheat in a chakki, वहाँ से वापस आने के बाद वो चक्की में गेहूँ पीसा करती थी। टू मेक फ्लोर, आटा बनाने के लिए। And then roti from that flour, और उस आटे से तब रोटी बनाती थी। इन द समर, गर्मियों में, freed from the daily chores she used to spin the spinning wheel while sitting under a mango tree in the courtyard of the house. जब वो घर के काम से फ्री हो जाया करती थी तो वो चरखा चलाया करती थी। कहाँ पर? घर के आंगन में आम के पेड़ के नीचे बैठकर चरखा चलाया करती थी। All the women of the village, गांव की सारी औरतें, used to sing songs together, साथ में मिलकर गीत गाया करती थी। Grandmother used to wait for the postman all the time, और जो दादी माँ थी वो हमेशा सारे टाइम डाकिया का इंतजार करती थी। Because grandfather's well being was known only from his letter, क्योंकि जो ग्रैंडफादर थे, दादाजी थे, उनके अच्छे होने की जो जानकारी थी केवल पत्र के द्वारा ही पता चलती थी। Grandmother used to prepare dinner before the sunset, दादी माँ सूर्य के छिपने से पहले ही खाना बना लिया करती थी। बिकॉज, क्योंकि it was difficult for her to prepare food in the light of the lantern, क्योंकि लांटर्न के लाइट में उन्हें खाना बनाने में डिफ़िकल्टी होती थी। एट नाइट, रात में, all the villagers used to sit together, सभी गांव वाले एक साथ बैठ जाया करते थे। And share each other's well being, और एक दूसरे के सुख दुख को शेयर करते थे। इन विंटर, सर्दियों में, they used to sleep inside the house, वे घर के अंदर सोया करते थे। इन द समर, और गर्मियों में, villagers used to sleep in the open area of the courtyard, और गर्मियों में जो गांव वाले थे वो खुले मैदान में सोया करते थे। चिल्ड्रन, बच्चों, today you have all the technical comforts, बच्चों अब आपको सभी तकनीकी सुविधाएं प्राप्त हैं। But life is also possible without technology, लेकिन जो जीवन है वो बिना तकनीक के भी संभव है। Read grandmother's story aloud, अब बच्चों इस स्टोरी को आप तेज आवाज़ में पढ़ेंगे एंड अंडरस्टैंड, और समझेंगे how people lived their lives without technical comforts at that time, कि उस समय लोग जो है बिना तकनीकी सुविधाओं के कैसे अपने जीवन को जीते थे। अब है बच्चों टू डू समथिंग, यहाँ कुछ करने के लिए है। डिस्कस विद योर एल्डर्स, अपने बड़ों के साथ चर्चा करेंगे। How they use to send message in the absence of modern facilities, बच्चों आज की जो सुविधाएं हैं इनकी अनुपस्थिति में, इनकी एब्सेंस में जो आपके एल्डर्स हैं वो कैसे संदेश भेजा करते थे। तो बच्चों आंसर है in the absence of modern facilities मॉडर्न सुख सुविधाओं के अभाव में message were send through letters, जो संदेश थे वो पत्रों के माध्यम से, पिजन्स कबूतरों, एनिमल्स जानवरों, स्मोक धुआं, रनर्स इट मीन्स हरकाराज, और बाय सेल्फ या फिर स्वयं भेजे जाते थे, which took a lot of time, जिसमें बहुत अधिक समय लगता था। Sometimes the message did not reach on time, और कभी-कभी तो जो मैसेज होते थे वो समय पर नहीं पहुंच पाते थे। संस्कार शाला, do what is right not what is easy, कार्य वह करो जो सही हो ना कि वह जो आसान हो। फूड एंड ड्रिंक में आज आप लेंगे ईट ग्रीन वेजिटेबल्स लाइक, बच्चों हरी सब्जियां खाएंगे जैसे कि स्पिनच, पालक, सरसों का साग, पी, मटर, मेथी etcetera. Activity, tell various ways to prevent air pollution these days, आजकल जो वायु प्रदूषण है उसे रोकने के लिए विभिन्न तरीके बताइए। तो बच्चों नेक्स्ट है गेम। खेल में आप क्या खेलेंगे बच्चों? Play any game inside your home, घर के अंदर कोई भी खेल खेलें जैसे कि ludo, carrom, chess etcetera. Daily routine, include the following habits in your daily routine, अपने डेली रूटीन में दी गई हैबिट्स को इंक्लूड करें, शामिल करें। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.